हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel master of business पे। आज हम आपको इस वीडियो में एक बेहतरीन बिजनेस आइडिया बताने वाले हैं। आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा देखें, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।
कर सकते हैं और इससे आप अच्छा प्रॉफिट भी कमा सकते हैं। तो सबसे जो नंबर वन प्लांट है हमारा इस कड़ी में, इसका नाम है इंसुलिन। इसका नाम इंसुलिन इसलिए पड़ा है, जो शुगर एक ऐसी बीमारी है जिसका इंग्लिश इलाज ही कोई नहीं है। लोगों को इंसुलिन के इंजेक्शन लगाने पड़ते हैं जब उनका शुगर ज्यादा हाई हो जाता है। तो ये एक ऐसा प्लांट है, इसका पत्ता दिल्ली जैसे शहर में बीस रुपए का बिकता है और चंडीगढ़ में पांच रुपए बिकता हुआ मैंने खुद देखा है। तो इसके दो से चार पत्ते खाने पड़ेंगे आपको, पंद्रह दिन में आपका शुगर बिल्कुल कंट्रोल हो जाएगा, ठीक है ना। और क्यों मैं बातें कर रहा हूँ ऐसी, ये हवा में बातें नहीं है। मैंने मुझे इसका सुरेंद्र सिंह जी नागरा पंजाब से उन, उन उनसे इसके बारे में इंफॉर्मेशन मिली। फिर मैंने मैंने जड़ी बूटियों का ये पाउडर तैयार कराया, अपनी माता जी पे इसको टेस्ट किया पिछले दो महीने से। मेरी माता जी को चार सौ शुगर रहता था, लेकिन आज वो बिल्कुल नॉर्मल है। ये पाउडर खाती हैं और इंसुलिन के पत्ते खाती हैं, बस उनकी दवाई भी छूट चुकी है और इंसुलिन के इंजेक्शन भी नहीं लगाने पड़ते। वहीं से मुझे इसकी प्रेरणा मिली। और दूसरा जो सबसे शानदार प्लांट है हमारा, इसका नाम है जी सफेद चंदन। इसका इतना फायदा है फाइनेंशियली, पहले तो मैं बताना चाहूंगा मैं इसके बारे में आपको। जब आपके घर में कोई बच्चा जन्म ले, उसके जन्म के समय आप इसके दो पौधे लगा दें अपने आंगन में, अपने घर में, अपने बाग में, तो इसके दो पौधों की मात्र बीस साल के अंदर इसकी जो मार्केटिंग वैल्यू बनेगी, कीमत बनेगी, वो बनेगी कम से कम तीस से चालीस लाख रुपए। एक यानी कि बच्चों की एक किस्म से आपकी एफ डी हो गई। चंदन की जो लकड़ी होती है, इसको आप गिलास में डाल के रखें, जब भी आप पानी पीते हैं उस लकड़ी का पानी पिए, उससे भी बी पी कंट्रोल होता है। और इसके पत्तों का पाउडर भी आप बना सकते हैं। और इसके बाद जो हमारा सबसे शानदार प्लांट आता है, इसका नाम मोरिंगा, सहजन, ड्रमस्टिक, इसको काफी नामों से जाना जाता है। इस प्लांट्स की खासियत यह है कि ये तीन सौ से ज्यादा बीमारियों में हमें ये काम देता है। अफ्रीका जैसी स्टेटों में इसको बेसिक फूड के तरीके से लिया जाता है। और जिन लोगों का, जिन हमारे बुजुर्गों का, बच्चों का दूध नहीं पचता है, वो इस प्लांट के जो पत्ते होते हैं, पत्तों का पाउडर बना के एक चम्मच लेंगे तो एक दूध, एक गिलास दूध से भी ज्यादा इसका फायदा होगा आपको। अब दोस्तों मैं आपको जो प्लांट दिखा रहा हूँ, ये प्लांट तो आप अपने घर में जरूर लगाएं। इसको कहा जाता है कपूर। ये कपूर का पौधा है और इसके फायदे सुन के आप हैरान हो जाएंगे। इसके होने से आपके घर में कोई सांप भी नहीं आएगा, सांप भी इस पौधे से दूर रहता है। बस पौधा ओरिजिनल होना चाहिए। अगर कहीं पर भी बुखार का वायरल अटैक कर रहा है तो कपूर के साथ आप छोटी इलायची दोनों का मिश्रण लेंगे तो आपका बुखार का वायरल अपने आपके परिवार से दूर भाग जाएगा। और अब जो आप प्लांट देख रहे हैं, इसका नाम है आप बंसा, जिसको अड़ूसा भी कहा जाता है। ये बुखार का, जुकाम का, नजले का, जितने भी तरीके का वायरल होता है उन सबको कंट्रोल करता है। इसको आप अपने घर में नहीं लगा सकते तो गुरुद्वारा, मंदिर, मस्जिद कहीं भी लगा दीजिए। ये आपके पूरे गांव में जितने भी तरीके वायरल होते हैं गले वाले, नजला, जुकाम, बुखार, इनके सभी के वायरस को ये कंट्रोल करता है। और अड़ूसे का आपको जो प्रयोग करना है, इसका एक पत्ता तोड़ के आपको धोकर पानी में उबाल के इसमें थोड़ी मिश्री मिला के आप मरीज को देंगे तो ढाई घंटे में आपको मात्र इसका रिजल्ट मिल जाएगा। दोस्तों जो आप ये पौधा देख रहे हैं इसको स्टीविया का पौधा कहा जाता है और इसके जो फायदे हैं वो आप सुन के हैरान होंगे। इसका सबसे बड़ा फायदा है ये शुगर के मरीजों के लिए ये भी एक वरदान पौधा है। इसके पत्ते बहुत मीठे होते हैं, पत्तों का पाउडर बना के आप चीनी की जगह यूज कर सकते हैं। आपको मीठे का मीठा मिल गया और आपको एक इलाज भी मिल गया। और इसका और भी फायदे हैं, जिन लोगों को गैस रहती है वो भी इसका पाउडर का यूज कर सकते हैं, इसके पत्तों का यूज कर सकते हैं। मोटापे से परेशान है उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, बी पी में भी इसका यूज किया जाता है। ये एक बहुत ही जड़ी बूटियों वाला बड़ा शानदार पौधा है, इसकी मेडिसिनल वैल्यू बहुत अच्छी है। दोस्तों आप देख सकते हैं ये एक बहुत शानदार प्लांट है, इसका नाम है शतावर। शतावर का जो फायदा है मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये एक बहुत शानदार प्लांट है। इसकी जो जड़ें होती हैं तो उन उन जड़ों को कूट के आप दूध के साथ लेंगे तो आपको बुढ़ापे में भी जवानी जैसा एहसास होगा, यानी कि आपको बहुत ताकतवर प्लांट है, इसकी मेडिसिनल वैल्यू बहुत ज्यादा है। तो दोस्तों आप ये जो पौधा मेरे हाथ में देख रहे हैं ये भी एक शानदार चीज है, इसका नाम है अंजीर। और इस पौधे का जिन लोगों के हाथ पैर कांपते हैं ऐसे, और या कई लोग शराब वगैरह पीते हैं उनके भी हाथ पैर कांपने स्टार्ट हो जाते हैं, तो इसको फ्रूट लगता है। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, कुछ इस प्रकार का ये फ्रूट लगता है इसको अंजीर का। तो इस फ्रू, इस फ्रूट का आप यूज करें, आपके हाथ पैर कांपना बिल्कुल बंद हो जाएंगे। दोस्तों पौधे तो और भी बहुत ज्यादा हैं, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, मुलट्ठी। आ, हमने एक जिम्मेदारी ली है कि जो भी जितने भी तरीके मेडिसिनल प्लांट है वो हम घर घर पहुंचाएंगे, चाहे हमें प्लांट पहुंचाने हो चाहे सीड पहुंचाने हो। हमने एक ये स्पेशल सीड की आ, स्पेशल किट तैयार की गई है जिसमें मेडिसिनल प्लांट के जो पौधे सीड से हो जाते हैं वो उनकी ये किट है। ये किट भी हम अवेलेबल कराएंगे। और जो दोस्त पाउडर लेना चाहते हैं, जिनको शुगर जैसी प्रॉब्लम है, उनके घर पे भी हम ये पाउडर पहुंचाएंगे। इन सभी चीजों को आप अपने घर बैठे मंगवा सकते हैं। यहाँ पर एक whatsapp नंबर आ रहा है, इस पे आप अपनी डिटेल भेजिए, अपना पता भेजिए और आपको कौन सा पौधा चाहिए, पाउडर चाहिए, बीज चाहिए, तो वो हमें आप लिख डालिए। तो आपको हम आप हमें फ़ोन भी कर सकते हैं, whatsapp भी कर सकते हैं, तो आप इन चीज़ों को घर बैठे मंगवा भी सकते हैं। दोस्तों आप जब भी प्लांट्स लें एक बात क्या ध्यान रखें, प्लांट्स ओरिजिनल होने चाहिए। जैसे इंसुलिन है, इसके इसके जैसे और भी प्लांट हैं। दोस्तों आगे की जिम्मेदारी सिर्फ आपकी है, आप इस वीडियो को दबा के शेयर करें ताकि हर व्यक्ति को, हर भारतीय को इस इन पौधों के बारे में, इन मेडिसिनल चीज़ों के बारे में पता चल सके। लाइक भी करें और चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।